इसलाम अलेकुम देखिए आज जो है अभी एडी मेरे घर सर्च वरंट के लिए आई है 2016 का ये मामला है CBI ने FIAR दर्ज की थी जिसमें ओलेडी केस जो है चल रहा है ट्रायल कोट के अंदर चल रहा है चार्ज पर बहांस हो रही है और उसमें जो है उसके बाद 2022 में ACB ने मेरे याँ सर्च वरंट के मुझे ग्रफ्तार किया जिसमें मैं 10 दिन के अंदर मुझे जो है जमानत हो गई अब इसी मसले में एडी ने पिछले साल 10 अक्तूबर को मेरे याँ सर्च की है अब ये मैं इनसे जानना चाहता हूँ मैंने पूछा भी इनसे इडी वालों से कि अब आप क्या सर्च करने के लिए हैं तो मुकदमों में मुझे जो है दो दो एजन्सियों के जो के सेंसें उसमें मुझे दमानत मिल चुकी है अब इसमें आप सर्च कर चुके हो मेरी मदर इनवा उनको कैंसर है और उनका भी चार दिन पहले उप्रेशन हुआ है अपोलों के अंदर और वो बहुत सीरियस हैं और वो मेरे घर पर हैं मेरे पास हैं और मैंने इनको लिखर के दिया हुआ है एडी वालों को कैंसर का प्रेशन हुआ है और वो अगर उनको कुछ हो गया यहीं अगर उनकी खुदा ना करे कुछ ऐसा हो गया जिसका क्या उसका यह जवाब देंगे अब अभी तक तो कुछ साबित नहीं हुआ फर्जी मुकद्मा मुझ पर यह लगाते जा रहे हैं एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक और एक एडी वाले case में तो ओर लेडी CBI से में जमानत पर हूँ, ACB से में जमानत पर हूँ, चार्षीट संम्मिट CBI में हो गई और उसमें कहीं भी नहीं है, फुद एसीबी वालों, सीबी वालों ने कहा कि हमारे को कोई ऐसा सुबूत नहीं मिला जिससे ये पसावित होता हूँ तो मैं ये जानना चाहता हूँ इसे कि ये क्यों मुझे सर्च वरेंट के नाम पर ये ग्रफ़तार करने के लिए मुझे आये हैं हर नोटिस का मैंने इनको जवाब दिया है, एक मरतबा सुपरिंग कोट के कहने पर आठ अपरेल को तेहरा गंटे में एडी के अंदर रहा उस्ताज की और उसके बाद में 13 गंटे बाद में आया, सर्च ये और लेडी कर चुके हैं, पहले AC भी सर्च कर चुकी है, उसके बाद ED सर्च कर चुकी है, अब क्या सर्च करने के लिए मेरे घर पे आए हैं तो इन्होंने एक मजाग बनाया हुआ है, मुझे और मेरी पार्टी को पूरी तरह से खत्म करना चाते हैं, मुख्यमंत्री एक फर्जी मुकर्वे में अंदर जेल में हैं, अभी मनीश इशोदिया जी जो है 18 महीने में जेल से बाहर आए हैं, संजे सिंग जी पांच साल, पां तो मैं आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, दरखास्त है, अपील है, कि आप जो है सयम बना कर रखें, और मैं एक वादा और आप से करता हूँ, कि जो भी आपके रुके हुए काम हैं, इलाके के काम हैं, डवलमेंट के काम हैं, मैं जानता हूँ, आप लोग तकलीफ में ह सब चीजों में पूरी दरह से इन लोगों ने मुझे पसा हुआ है, जिसकी वज़े से कुछ काम लेट हुए हैं, लेकिन मेरी टीम, मेरे घर के लोग, और मेरी पार्टी के लोग, मेरी सरकार आपका एक एक काम कराएंगें, और हमने कुछ वलत काम नहीं किया, इसलिए दोजार बाइस में सर्च कर चुके हैं, शुक्रियां